भगवान सूर्य नारायण को समर्पित छठ का महापर्व आने वाला है। प्रत्येक वर्ष कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी को मनाए जाने वाला ये पर्व हिंदू धर्म में विशेष स्थान रखता है। त्रेता युग से द्वापर युग फिर कलयुग में भी इस व्रत की महिमा बढ़ती ही जा रही है। आज इस व्रत की महिमा सात समंदर पार जा चुकी है। पौराणिक मान्यता के अनुसार छठ पर्व की शुरुआत सूर्यपुत्र कर्ण ने की थी, लेकिन इसकी महिमा का बखान त्रेता युग में किया गया। कहते हैं कि मुदगल ऋषि के कहने पर यह व्रत माता सीता ने उनके आश्रम में रहकर संपन्न किया था। मान्यता अनुसार जब जुए में पांडव अपना सारा राजपाट हार चुके थे, तब महाभारत काल में द्रौपदी ने छठ का व्रत किया था। इस व्रत की महिमा इतनी है कि कहावत है कि उगते सूरज को तो सभी नमस्कार करते हैं, लेकिन डूबते सूरज को अर्घ्य देने की परंपरा मात्र इसी पर्व की विशेषता है और बाद में व्रती उगते हुए सूर्य को भी अर्घ्य देते हैं। इस पर्व में चार दिनों तक भगवान सूर्य के साथ छठी मैया की विशेष पूजा अर्चना का विधान है। कई लोग छठ को प्रतिहार, डाला, छठ छठी और सूर्य षष्ठी के नाम से भी पुकारते हैं। दोस्तों, आस्था का महापर्व छठ मुख्यतः बिहार और उसके आसपास के क्षेत्रों में बड़ी आस्था और पवित्रता के साथ मनाया जाता है। मनवांछित संतान की इच्छा और संतान की उन्नति और परिवार की खुशहाली के लिए किया जाने वाला ये पर्व नहाए खाए के साथ शुरू हो जाता है। तो चलिए जानते हैं कि कब है आस्था का महापर्व छठ और कब दिया जाएगा अस्ताचलगामी और उदयमान सूर्य को जल। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंशिका और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं हमारे इस विशेष कार्यक्रम में। दोस्तों, महापर्व छठ पूजा का शुभारंभ नहाय खाए के साथ प्रारंभ हो जाता है। नहाय खाए के दिन पवित्र नदियों जैसे गंगा में स्नान करने के बाद महिलाएं छठ का व्रत शुरू करती हैं और इस दिन केवल एक बार भोजन किए जाने का विधान है। कई जगह कद्दू भात खाने का भी विधान है। आपको बता दें कि इस साल नहाय खाए सत्रह नवंबर दो हज़ार तेईस को है। छठ का दूसरा दिन खरना कहलाता है। इस दिन व्रतीय महिलाएं या पुरुष सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त तक निर्जला व्रत रखते हैं। उसके बाद सूर्यास्त के तुरंत बाद गुड़ खीर बनाई जाती है। सूर्यदेव को अर्घ्य देने के बाद व्रत खोलते हैं और फिर तीसरे दिन व्रत फिर से शुरू हो जाता है। दोस्तों, इस वर्ष अठारह नवंबर दो हज़ार तेईस को खरना किया जाएगा। छठ पूजा के तीसरे दिन भी निर्जला व्रत के साथ डूबते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया जाएगा। उपवास की पूरी प्रक्रिया रात भर चलती रहेगी। उसके बाद छठ के व्रत का पारण अगले दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ्य देने के साथ प्रारंभ हो जाएगा।
आपको बता दें कि छठ पूजा का संध्या अर्घ उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस को दिया जाएगा, जबकि छठ के चौथे दिन और अंतिम दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ देने के बाद व्रत खोला जाएगा। छठ का चौथा और अंतिम दिन व्रत का पारण होगा, जो बीस नवंबर दो हज़ार तेईस को पूरी आस्था के साथ संपन्न किया जाएगा। तो दोस्तों, आप पर छठी मैया का आशीर्वाद बना रहे, इसी कामना के साथ आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा।